यहां Maths Booster Classes हम ले रहे हैं आप सभी का स्वागत है आईए करते हैं कुछ बढ़िया question जो आपके exam के लिए important है तो सबसे पहला question आपके सामने ये screen पे question कह रहा है आपके पास तीन vector है और तीन vector अगर समतली हैं तो आपको बताना है कि lambda का मान क्या होगा so this is very easy question ऐसे question बहुत आराम से हो जाते हैं आपको बताना है कि अगर तीन सदिस जो हैं समतली हैं तो lambda का मान क्या होगा आईए करते हैं इस सवाल को हम लोग जानते हैं कि अगर तीन सदिस समतली होते हैं तो rule क्या होता है rule यह होता है कि 30 सदिस जथी माल निजे पहला सदिस आपके पास सदिस A, सदिस B, सदिस C और अगर यह समतली हैं तो इनका जो सारनिक होगा करता है यहां पर मैंने determinant बना दिया तो इसको मुझे सारनिक C1, A2, B2, C2 and A3, B3, C3 इस सारनिक का मान कितना होता है जीरो होता है अगर तीनों सदिस समतली होते हैं तो सारनिक का मान जो हुआ करता है जीरो हुआ करता है तो आए इसको solve करते देखें तो ये सदे समतलिये है तो इसका A1 कितना दिया है लेमडा दिया है ये दिया है ये दिया है 1 और ये दिया है 2 क्योंकि इसके coefficient जो है लेमडा 1 & 2 then second coefficient कितने इसके गुडां कितने है 1 लेमडा and minus 1 and 2 minus 1 and lambda yes तो equals to 0 तो चेक कर लिजे लेमडा 1 to 1 लेमडा minus 1 and 2 minus 1 लेमडा equal to 0 बस इसको हल कर दीजे तो आपका लेमडा का माना जाएगा क्योंकि समतलिये होंगे तो यही रूल लगता है कि तीनों सलिस अगर समतलिये हैं तो तीनो का त्रिक गुणन जिसको बोलते हैं लोग बॉक्स A, बॉक्स B, बॉक्स C, A, बॉक्स औफ A, B, C, क्योंडू क्यों होना चाहिए? 0 और बॉक्स ABC की वैल्यू जो होती है वो यह होती है ओक इसको हल करिए तो कैसे solve हो गए यह देखे हो जाएगा लेमडा ब्रैकेट में हो ज और 1 into lambda lambda and 2 into minus 1 minus 2 तो lambda plus 2 और plus 2 plus 2 ठीक है यहाँ पर कितना हो जाएगा minus 1 minus 2 lambda equal to 0 चले इसको हल कर दीजे तो यह कितने आपके पास आजाएगा यह lambda cube minus lambda minus lambda again और यह minus का 2 यह minus का 2 again and 2 2s का कितना हो गया minus 4 lambda equal to 0 तो lambda cube minus यह 2 lambda है यह 4 lambda है तो यह हो गया minus का 6 lambda and 2 and 2 minus 4 equal to 0 कह रहा है कि यह value 0 आ चुकी है अब देखे लेमडा का मान निकालना है तो आपके पास 4 options है इसको solve कहने से बेटर है कि आप लेमडा की value निकाल लीजे कि कौन सी value उसको satisfy करेगी तो सबसे पहले देखो मैं 1 put करता हूँ तो 1 में मेरे पास कितना आ जाएगा lambda equal to 1 put करने पर कितना आ जाएगा 1 minus 6 into lambda minus 6 minus 4 equal to 0 जो की 0 की equal नहीं होता है तो 1 option हो नहीं सकता है अब minus 1 put करो अगर आप minus 1 put करते हैं तो भी minus 1 और minus minus 6 हो जाएगा और minus का 4 तो 4 और 1-5 minus कच है जो की 1 आ रहा है मतलब 0 की equal नहीं है तो minus 1 भी answer नहीं है ओके lambda की value 0 put करने पर minus 4 आ रहा है तो answer क्या होगा minus 2 क्योंकि 3 answer satisfied नहीं होगे answer होगा minus 2 अब आप रखकर की भी देख लें minus 2 तो minus 2 minus 8 हो जाएगा minus 2 का cube और minus 6 into minus 2 how much it is plus 12 और minus का 4 ओके तो 8 और 4 बारा और 12 से बारा cancel होगा तो answer कितना होगा 0 तो इस तरीके से lambda का मान्जों हो जाएगा अपने पास कितना हो जाएगा minus 2 so minus 2 is the correct answer समझ में आया note कर लिजेश को ओके students चली अगले question की तरफ चलते हैं देखिए ये question जो है AIEEE मतलब की JE 2006 में पूछा गया question है कह रहा है कि 2 sin square x plus 5 sin x minus 3 equal to 0 के interval 0, pi में x के total कितने मान संभव होंगे यहाँ पर यह आपके पास equation दिया गया है और कह रहा है कि इसके कितने solutions इस interval में होंगे मतलब इसमें हम x की कौन-कौन सी value रखें और जो की इस interval के अंदर हो इसको satisfy करें तो बहुत simple equation है यह क्योंकि sign sign में दिये है तो एक काम करिए आप इसको sign की form में solve कर लिजे तो multiply करने पर आपको कितना चाहिए 2, 3, 2, minus 6 और sum करने पर कितना आना चाहिए 5 तो आप ले लिजे number 6 and minus 1 6 and minus 1 तो number क्या बन जागा आपके पास देखे इसको distribute करोगे तो 2 sin square x plus 6 sin x minus sin x minus 3 equal to 0 2 sin x common ले लिजे तो sin x plus 3 and minus 1 common आने पर sin x plus 3 equal to 0 sin x plus 3 common निकाल लिजे sin x plus 3 and 2 sin x minus 1 equal to 0 तो sin x equal to minus 3 आप जानते हैं कि जो sin x की value होती है वो minimum होती ही minus 1 और maximum होती ही plus 1 तो sin x की value minus 1 से लेके plus 1 की बीच में लाई करती है तो इसलिए sin x जो है minus 3 हो नहीं पाएगा so this is not possible so solution क्या बनेगा 2 sin x minus 1 equal to 0 means 2 sin x equal to 1 तो sin x equal to कितना हो गया 1 by 2 तो sin x की value हमाँ पस कितनी आ गई यहाँ पे 1 by 2 अब देखे interval आपको कितना दिया गया interval दिया गया 0 से लेके πाई तो ये रेखे कि sin x की value 0 से लेके πाई में कितने बार होती है तो sin x का graph बनाईए ये sin x का graph है sin x की highest value कितनी होती 1 तो 1 by 2 middle value होगी इस graph में देखे sin x की value 1 by 2 दो बार हो रही है एक बार यहाँ और एक बार यहाँ तो ये interval 0 से πाई दिया है तो 0 से πाई में इसके कितने solutions होंगे correct answer है two solutions तो answer है इसके दो हल note कर लिए देखे अगला question आपके पास integration इसका find करना है so simple it is अब ये depend करता है ये कितने marks का आया हुआ है अगर चलो इसको पहले मैं पूरे तरीके से बता रहा हूँ आपको कि इसको कैसे करना है ठीक है so integration i is equal to आपके पास दिया गया है sin inverse 2x upon 1 plus x square ठीक है ना तो आप ये जानते हैं कि जो formula होता है sin 2 theta का sin 2 theta का formula होता है कितना 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta तो यदि मैं यहाँ पर x की जगे 10 theta put कर दूँगा तो मेरे पास ये formula बन जाएगा sin 2 theta का तो चलिए इस चीज का फायदा उठाते हैं और हम put करते हैं put x equals to 10 theta और आप क्योंकि यहाँ पर आपके पास x है और आप variable को theta में भी लेके जा रहे हो तो theta पूछ लो की भाई theta होगा क्या आँगे काम में आएगा तो theta is equal to बन जाएगा 10 inverse x ओके और यहाँ पर आप इसको क्योंकि dx है और आपने नया variable theta इंट्रोडूस किया है तो आपको यहाँ पर dx by d theta करना पड़ेगा क्योंकि पूरी कहानी आपकी theta में convert हो जाने वाली है तो dx by d theta to 10 theta का differentiation कितना हो जाएगा second square theta तो dx equal to कितना हो गया second square theta और साथ में d theta आएए तो बहुत आराम से अब काम हो जाएगा हमारा तो sine inverse यह क्या बन गया देखे 210 theta upon 1 plus 10 square theta यह उपर लिखा हुआ है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ इसको मैं लिख सकता हूँ sine 2 theta और dx की value किती है dx की value है second square theta d theta तो sine से sine cancel हो गये i is equal to कितना आपके पास आगया 2 बाहर कर लो और theta second square theta और d theta तो यह आपके पास दो function का multiplication बन चुका है अब आप यहाँ पर क्या लगाएगे product rule याने की golden rule लगाएगे खंड़सा समा कलन a into b वाला तो क्या लगेगा i late rule लगाए i late में i l a t e तो पहले क्या आता है algebraic और फिर क्या आता है trigonometric तो यहाँ पर theta algebra का का काम कर रहा है तो यह first function और यह second function so now it is very easy so i is equals to 2 ठीक है न अब इसके बाद क्या है integration लगाई है first function theta into integration of second function second function क्या है second square theta तो second square theta का integration कितना होता है 10 theta minus integration of differentiation of first function तो first function का differentiation कितना हो जाएगा 1 और second square theta का integration फिर से 10 theta का whole integration so finally i is equals to 2 bracket में theta 10 theta minus बच्चो 10 theta का integration क्या होता है log sec theta तो log mod में sec theta plus c यह आपका answer है बट अभी आपको थोड़ा सा मेहनत करनी पड़ेगी दिखे क्योंकि question जो है x की form में है तो आपको theta को convert करना पड़ेगा तो मैं जगे मेरे पास का मैं तो इसको मैं यहाँ पर convert करता हूँ देखे यह कैसे convert हो जाएगा हमाए पास हमने क्या लिया था हमने लिया था x equal to 10 theta so theta become 10 inverse x ठीक है न 10 inverse x तो यहाँ पर आजाएगा i is equals to 2 theta की जगे क्या आजाएगा 10 inverse x और 10 theta की जगे आजाएगा x minus log अब आप लोग जानते हैं sec square theta is equal to होता है 1 plus 10 square theta तो sec theta is equal to होता है under root 1 plus 10 square theta तो यहाँ पर sec theta की जगे मैं लख सकता हूँ under root 1 plus 10 square theta लिख सकता हूँ इससे अपना अच्छा फायदा होगा तो देखे यह क्या हो जाएगा 2 10 inverse x into x minus का log 1 under root 1 plus और 10 theta क्या लिया था आपने x लिया था तो 1 plus x का square plus कितना c यही finally आपका answer बनेगा बताए clear है सभी को clear है मुकुल जोर से बोलिए यस सर ओके यस सर यही दिया है ओके ओके नोट कर लिजे तो इसको अच्छे से बना लिजे ओके देखिए यहाँ पर next question है कह रहा है अफ़लन fx के सभी असांतत्य बिंदों को ग्याद कीजे असांतत्य बिंदों मतलब point of discontinuity find करना है जबकि function f आपको इस तरीके से दिये जा रहा है तो देखिए आपके पास जो function है fx जो define है तो बड़े मज़ेदार तरीके से define है mod x upon x whenever x is not equal to 0 और आपके पास यह क्या है 0 दिया है whenever x equal to 0 तो क्या आपके पास problematic क्या है problematic आपके पास mod x है तो mod x को पहले शुद रूप में लिखिए तब यह function असल समझ में आएगा तो बच्चो mod x की जो value होती है तो क्या हो जाएगा minus x में टूटेगा equal to 0 पे तोड़ने का आपको right नहीं है क्योंकि already equal to 0 पे value 0 दे रखिए तो इस function को आप नए तरीके से लिखिए आपने देखिए x is not equal to 0 है तो आपके पास यह function क्या बनेगा अब आपके function यह पास बनेगा x is not equal to 0 तीन रूप में जाएगा एक x greater than 0 एक x less than 0 और x equal to 0 दे यह हुआ है देखिए x greater than 0 पे x 0 से बड़ा है उस समय mod x क्या टूटा है उस समय mod x जो आपका plus x में टूटा है तो उपर वाला mod x बन गया plus x और नीचे वाला तो x बैठा ही हुआ है x less than 0 पे यह minus x पे टूट गया और नीचे वाला x तो बैठा ही हुआ है 0 पे 0 है तो इस function को simplify करके हमने क्या लिखा इस function को simplify करके लिखा उपर वाला 1 हो गया 1 जब x greater than 0 minus 1 जब x less than 0 और 0 जब x equal to 0 अब क्या कह रहा है कि आपको discontinuous function की point find करने है तो आपके पास यहां तीन function आ रहे हैं अब इसको graphically समझोगे तो बड़े आराम से समझ में आएगा क्योंकि ग्राफिकल अप्रोच इस question में थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है आईए देखते हैं graphically इस question को समझते हैं function तो हमाँ पास बन चुका है बस इसको graphically समझने की कोशिश कीजिए यह graphically यह कैसे solve होगा यह मैंने function बना लिया है पहले इसका graph बना लो देखो fx को अपन क्या बोलते हैं y fx मतलब output और यह है अपना x तो देखे x से बड़ी value के लिए y कितनी आ रहा है y आ रहा है सबसे पहले 0 पे देखो कितना है 0 तो मैं pen का color change कर लेता हूँ आपको समझ में आएगा तो x की value 0 पे y की value 0 तो पहला point आपको 0,0 यह मिले गया x equal to 0 पे y equal to 0 अगर x की value 0 से बड़ी है तो output क्या है constant मिल रहा 1 मतलब x की value आप 0 से बड़ी ले लो कुछ भी ले लो x equal to 0.1 ले लो तो आपको output कहां से मिलेगा 1 से मिलेगा और अगर आप x की value 0 से छोटी ले रहे हूँ तो आपको output हर जगह पे क्या मिलेगा minus 1 मिलेगा तो ध्यान से देखो 1 के बाद यह कौन सा function है 0 के बाद 0 के बाद x equal to 0 के बाद यह कौन सा function है constant function Constant function और यहाँ भी यह कौन सा function है constant function यह तांक फ़लन तो constant function जो होता है पूरा continuous है इधर भी यह पूरा continuous है क्योंकि इसकी value 1 है हर जगह value 1 मिलेगी केवल आपको 0 पर चेक करना है क्योंकि 0 पर कुछ हो रहा है तो आई ये limit निकालते हैं हम चेक करेंगे 0 पर तो सबसे पहले f of 0 f of 0 equal to कितना आया? 0 आ गया then इसके बाद right hand limit चेक करते हैं क्या? f of 0 plus h, मतलब 0 के आंगे function की value तो 0 से बड़ा ये है और 0 के आंगे function की value कितना आ रही है? plus 1 फिर हम चेक करते हैं lhl मतलब f of 0 minus h मतलब 0 से पीछे function की value कितना आ रही है? minus 1 तो आप देख चुके हैं यहाँ पर plus 1 और minus 1 आ रही है तो clearly है कि since lhl and not equal to rhl lhl rhl की equal नहीं है so fx is not continuous at x equals to 1 sorry 0, x equal to 0 पर ये continuous नहीं है मतलब कैसा है असातत है x equal to 0 पर और अन सभी बिंदों पर ये सातत है अब जैसे आपने कहा कि sir fx equals to mod x plus 3 है ठीक है तो mod x plus 3 का सबसे पहले function बनाई है देखिए आपने अभी तक जैसे fx equal to mod x solve किया ना बिल्कुल वैसे का वैसे ये solve होता है तो सबसे पहले अंदर वाले को 0 पर तोड़ा करो क्योंकि जो भी modulus होता है वो 0 पर break होता है तो ये कहां पर break होता था ये x equal to 0 पर break होता था और x equal to 0 पर break होने के बाद दो चीज़ें आपको मिलती थी एक 0 से बड़ा और एक 0 से छोटा ये चीज़ मिलती थी तो यहां पर अगर इसको थोड़े समय के लिए तुम एकठा मान लो और तुमको कुछ भी नहीं आता तुम यहां मान लो कि मुझे mod x आता है तो अगर mod x जैसे feeling पकड़के इसको solve करोगे तुम लो भाई mod x प्लस 3 इकॉल टू ठीक है ना क्या इसको x मान रहती न तुम तो पहला आएगा x प्लस 3 जैसे यह आता था mod x इकॉल टू x कब जब x की value greater than 0 मतलब जब अंदर वाली की value greater than 0 तो जब x प्लस 3 greater than 0 दूसरा minus x कब जब x is less than 0 तो यह हो जाएगा minus x प्लस 3 कब जब x प्लस 3 less than 0 और तीसरा हला की दिया नहीं है तो अपन खुद बना सकते हैं कि 0 कब अंदर की value 0 हो जाएगी कब जब x इकॉल टू खुद में 0 हो जाएगा तो यहाँ पर तीसरा part आप बना सकते हो 0 कब जब x प्लस 3 कब जब x greater than क्योंकि 3 इधर जाएगा तो minus 3 बन जाएगा x greater than minus 3 0 कब जब x equal to minus 3 इधर चला गया और यह हो जाएगा कितना minus x minus 3 कब जब x less than minus 3 तो भई अब आधर डालीजे अगर आपके नंबर से greater जा रहा है तो बड़ा आएगा प्लस का साइन आएगा में आ गया क्या जब less than होगा तो इस तरीके साब इसको बना सकते हैं आपको कुछ भी नहीं आता है तो आप mod x वाली feeling को याद रखो और इसको बना लो बस इसमें मेहनत आपको दो बार करनी पड़ेगी कि एक बार ये बनाना पड़ेगा और एक बार ये आपको बनाना पड़ेगा और दूसरा तरीका क्या है जो भी दूसरा तरीका ये है कि आपके पास कोई function दिया गया y is equal to modulus of x plus 3 तो प्रतेक modulus function कहां पर तूटता है 0 पर तो सबसे पहले पता करो कि ये कहां पर तूटेगा तो x plus 3 को किसके equal करो 0 पर तो x equal to कितना आगया minus 3 अब दो point मिल गए आपके पास एक बनेगा x greater than minus 3 और एक बनेगा x less than minus 3 और x equal to minus 3 पर तो आपने अभी 0 के equal करके दिखाई दिया तो x equal to minus 3 पर तो 0 हो जाएगा अब function आप खुद बना लीजिए भाई तो fx equal to mod of x plus 3 कितने पार्ट में तूटेगा तीन पार्ट में तूटेगा एक कब जब x greater than minus 3 होगा x minus 3 से बड़ा होगा तो यहाँ पर minus 3 से कोई बड़ी value डालोगे तो answer क्या आएगा positive आएगा तो यह किसमें तूटेगा positive x plus 3 में x equal to 3 minus 3 पर कितना तूट जाएगा 0 पर तूट जाएगा यह तो बहुत सरल है और x less than minus 3 मतलब इस point से पीछे की तरफ तो क्या आएगा negative आएगा तो negative of x plus 3 कब जब x less than minus 3 done clear होगा की नहीं होगा तो इस तरीके से function आप बना सकते हैं एक general part में में एक function का example लिएक आपको दिखा देता हूँ x minus 1 x plus a यह लो जी x plus a का mode है तो सबसे पहले आप x plus a को किस से compare कर दो 0 से तो x equal to कितना होगा minus a अब भाई x equal to minus a तो minus a डालोगे तो minus a plus minus a कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा तो x plus a equal to तीन बाते होंगी इससे दो चीज़ आएगी एक तो minus a से बड़ा और एक minus a से छोटा तो minus a से बड़ा होने के लिए x greater than minus a minus a से छोटा होने के लिए x less than minus a और एक x equal to minus a तो minus A पर तो अभी आपने देख लिया value किती हो रही है 0 x greater than minus A क्योंकि इससे बड़ा है इसलिए positive पर जाएगा तो कितना हो जाएगा positive of x plus A और इस पर क्या हो जाएगा negative of x plus A इस तरीके से आपको modulus लिखना पड़ता है कोई भी modulus function हो ठीक है clear हुआ done अगर यदि इसका graph बनाना चाहते है तो देखे graph भी बन जाएगा अगर आपके पास मान लो जैसे पिछला question था आपके पास में ये था x plus 3 तो x plus 3 कहाँ पर break हुआ माइनस 3 पर मतलब माइनस 3 पर function की value 0 हो रही है तो ये suppose ये point है minus 3 तो दो चीज़े हैं एक minus 3 के आँगे और एक minus 3 के पीछे तो minus 3 के आँगे कौन सी line जा रही है y equal to x plus 3 तो somehow ये line ऐसी जाएगी और minus 3 के पीछे कैसी जा रही line minus x minus 3 तो आप इस line को draw करोगे तो इस तरीके से ये line ऐसे आएगी ओके ये हो जाता है done तो इसको आप कहीं भी draw कर सकते हो draw करने से भी function का nature पता चल रहा है कि ये जो function है ये continuous है क्योंकि देखे आप इसको बीना pen उठाए draw कर सकते हैं तो ये function कैसा है continuous है ठीक है ना yes ये function continuous है और याद रखेगा modulus function हमेसा continuous होता है चाहे कोई भी modulus function हो जाएगा modulus function is always continuous लिख लिए आप लोग अपनी कॉपी में कि modulus function is always continuous modulus function जो होता हमेसा continuous होता है but not differentiable मगर ये differentiable नहीं होता है मगर ये differentiable नहीं होता है अगर आप इसका right hand derivative और left hand derivative निकालेंगे तो equal नहीं आएगा ठीक है ना क्योंकि नहीं आएगा equal क्योंकि रेखे modulus function जो होता है वो sharp pages आपको यहाँ पर मिल रहे है और इन sharp pages पर ये function differentiable नहीं होता है चाहे आप कहीं भी बनाएंगे तो sharp pages ये जो sharp को ना मिल रहा है इस point पर ये function not differentiable होता है done चलिए एक और question यहाँ पर discuss करते हैं ये अच्छा question है J levels का question है J main advanced level का question है आई इसको discuss करते हैं question क्या कह रहा है if alpha beta gamma are the roots of the equation x square plus x cube plus p x square plus q x plus r equal to 0 आपके पास एक cubic equation दिया गया है और इसके root क्या दिये गया है alpha beta gamma तो कह रहा है कि बताइए sigma alpha square beta की आपको value बतानी है okay sigma alpha square beta अब भाई ये sigma alpha square beta क्या है पहले तो ये समझ लो तो question को थोड़ा सा crop करके इस question की और अंदर तक चलते हैं अखरी question कह क्या रहा है ये question आपके सामने है कह रहा है आपके पास एक cubic equation दी गई है क्या है cubic equation मतलब 3 power की equation x cube plus p x square plus q x plus r equal to 0 ये आपके पास एक 3 power की equation है हम लोग सब लोग जानते है कि 3 power के root कितने होते है alpha, beta, gamma अब ना हमको alpha पता ना हमको beta पता ना हमको gamma पता अब ये कह रहा है कि आपको बतानी है value sigma summation alpha square beta तो summation alpha square beta लगा है ना summation मतलब इस तरीके के बनने वाले सारे pair तो एक बनेगा alpha square beta एक बनेगा beta square gamma और एक बनेगा gamma square alpha ये value बतानी है और चार ओफशन ये गए हैं और option किसके form में है coefficient के form में है P, Q, R इसके form में है तो better है इसको करने के लिए हम क्या करेंगे इसको करने के लिए हम क्या करेंगे एक बार इसको देखिए आप क्या कर सकते हैं इसको best तरीके से करने के लिए short trick लगा सकते हैं आप इसमें आप मान लीजिए कि आपका जो equation है सबसे पहले आप equation को बना लीजिए तो मान लीजिए कि आपके roots थे 1, 2 and 3 तो अगर root आपके 1, 2, 3 थे तो आपका equation क्या बनेगा? कैसे बनेगा? अगर roots आपके 1, 2, 3 होते हैं अगर alpha equal to 1 है बीटा equal to 2 है और gamma equal to 3 है तो equation कैसे बनेगा? x minus alpha, x minus beta, x minus gamma equal to 0 यह आपका बनता है क्या? quadratic equation इस तरीके से cubic equation, sorry, roots factor का गुणा कर दो factor का गुणा कर दीजिए so x minus 1, x minus 2 और x minus 3 equal to 0 अब इसको हल कीजिए तो हल करने के बाद देखे आपके पास यह आ रहा है यह equation finally आपके पास बन गया अब आपका जो main equation है यह है तो इससे तुलना करिए इसकी x q plus p x square plus q x plus r से तो p की जगे आपको क्या दिख रहा है? आपको दिख रहा है p की जगे minus 6 बैठा है q की जगे 11 बैठा है और r की जगे कौन बैठा है? minus 6 बैठा है तो आपको value किसकी चाहिए है? sigma alpha square beta की जिसका मतलब मैंने आपको समझाया अभी alpha square beta plus beta square gamma plus gamma square alpha तो alpha square beta कैसे निकलेगा? बहुत simple alpha square beta alpha मेरे पास कितना है? 1 है तो 1 का square into beta 2 है तो 1 का square into 2 हो गया फिर beta कितना है? 2 तो 2 का square into 3 हो गया फिर gamma square alpha याने 3 का square हो गया 9 into 1 तो 12 और 12 14 14 प्लस 9 कितना आगया? 23 मतलब हमारे पास इसकी value 23 आनी चाहिए अब option में match करिए 23 कौन दे रहा है? तो सबसे पहला option है 3R minus PQ तो 3R की value किती है minus 6 minus और P की value किती है minus 6 और Q की value है 11 तो मैंने put किया तो कितना आगया? 3 into 6 minus 18 और प्लस का 66 जो की satisfy नहीं कर रहा मतलब option A भी नहीं है ऐसे ही मैं P और Q, R Q की value B पे रखूँगा तो ये भी satisfy नहीं करेगा 3R भी satisfy नहीं करेगा तो इसका correct answer क्या होगा? None of these तो ऐसे questions का use करके जो है आप निकाल सकते हैं इनके solutions को ओके, thank you तो एक बार फिर से देख लीजे कैसे करना इस question को आपके पास दिया गया है factorial x equals to factorial 8 का फिर से factorial ठीके ना? जो की थोड़ा मैंने बाहर लगा दिया है upon factorial 8 तो factorial 8 को आपने क्या ले लिया? suppose y ले लिया factorial 8 को तो factorial 8 बन जाएगा उपर बन जाएगा factorial y upon y इसको मैंने break कर दिया तो y into y minus 1 y minus 2 dot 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 3 to 1 y से y cancel हो गया so factorial x equals to y minus 1 आ जाएगा तो दोनों तरफ factorial हटा देंगे तो कितना जाएगा y minus 1 और y की वैलू यहाँ पर कितनी है? 8 है तो 8 minus 1 equal to 7 7 is the answer ओके देखिए बचो अगला question दिया है यहाँ पर 1 upon 5 plus 4 sin x तो इसको कैसे करना है? तो best तरीका है कि आप यहाँ पर sin को 10 के form में convert करो और मैंने आपको इसके पहले format बताया भी था कि अगर कभी भी question आपके पास आता है dx upon a plus b sin x ओके? या a plus minus b sin x या dx upon a plus minus b cos x या dx upon a cos x plus minus b sin x तीनों format आप लोग लिख लो बच्चों इन तीनों format में आपको एक ही चीज करनी है कि sin x को आपको पुट करना है 2 10 x by 2 upon 1 plus 10 square x by 2 ओके? cos x आपको पुट करना है 1 minus 10 square x by 2 upon 1 plus 10 square x by 2 और भी method है solve करने के बट मुझे सबसे अच्छा ही लगता है और 10 x को आपको पुट करना है 2 10 x by 2 upon 1 minus 10 square x by 2 अगर आपके पास 10 x आए तो क्या पुट करोगे? चलिए sin और cost से ही काम चल जाएगा 10 x की तो बात होईगी नहीं आपे बस दो चीज़ें याद रख लीजे अब आईए इसी question को मैं solve करता हूँ इसी method से कैसे solve होगा देखे तो integration i is equal to 1 upon 4 plus 5 sin x की value पुट कर दीजे क्या बनेगी sin x की value 2 10 x by 2 upon 1 minus 10 x by 2 ठीके नहीं so i is equals to यहाँ पर कितना आजाएगा ऊपर देखे पहले LCM करना पड़ेगा तो ऊपर पलट करके आजाएगा 1 minus 10 x by 2 और नीचे कितना बन जाएगा 4 बन जाएगा 4 minus 4 10 x by 2 और फिर यहाँ पर कितना बन जाएगा plus 5 2 जा 10 10 10 x by 2 यहाँ देखे 1 minus 10 square x by 2 dx है आप जानते हैं 1 minus 10 square theta कितना होता है second square theta तो ऊपर बन गया second square x by 2 और नीचे आप लिख सकते हैं 4 minus 4 10 square x by 2 plus 10 10 x by 2 ठीके ना तो यहाँ पर लिख दीजिए 4 minus 4 10 square x by 2 plus 10 और 10 x by 2 ठोड़ी question बढ़ा जाएगा आप क्या करना पड़ेगा देखे नीचे 10 x by 2 है उसका differentiation उपर बन रहा है ओके नीचे जो है 10 x by 2 उसका differentiation उपर बन रहा है तो 10 x by 2 को आप T सपोस्ट कर लिजे तो आपका काम बन जाएगा 10 x by 2 को हम लोग क्या सपोस्ट करते हैं T चली तो इसको सम्प्लिफाइ करते हैं let 10 x by 2 is equal to T सपोस्ट कर लिया तो differentiate कर दो dT by dx differentiate करेंगे 10 x by 2 का differentiation होगा सेके स्क्वाइर एक्स बाइटो और साथ में एक्स बाइटो का कितना हो जाएगा 1 by 2 तो मेरे पास कितना आगया सेके स्क्वाइर एक्स बाइटो dx कितना होगया 2 dt तो चलो फिर question simplify होना सुरू हो गया सेके स्क्वाइर एक्स बाइटो डी एक्स की जगे में क्या पूट कर दूँगा उपर 2 dt और नीचे 4 माइनस 4t स्क्वाइर और प्लस का कितना 10t यह है अब आपको नीचे बनाना है completing the square नीचे आपको बनाना है completing the square करिए यहां से माइनस 4 common ले लिए पूरे से तभी यह easily बन पाएगा ठीक ना आपने उपर से यहां से माइनस 4 common ले लिया तो उपर तो बैठा हुआ है 2 dt और नीचे आपने क्या common लिया है माइनस 4 तो यह क्या बच जाएगा देखे बच जाएगा टी स्क्वाइर प्लस प्लस नहीं माइनस 10 अपन 40 और यहां पे आएगा माइनस का 1 आराम से देख लिए थोड़ा सा टाइम दे करके अपने आपको क्या दिया मैंने मैंने माइनस 4 common ले लिया है जिससे कि मेरे को problem ना हो मैनस की मैने माइनस 4 तो मेरे पास उपर 2 है 2 से कट गया माइनस 4 2 ताइमस तो मेरे पास skill मिलाकर कितना बचा बाहर aowar 1 भाइट 10 और नीचे है ट का square दो से काटीए दो बार दो से काटीए 5 बार क्वेर कुंप्लीडिंग दे स्कॉर करना पड़ाएगा तो डी टी यहाँ पर है टी स्कॉर माइनस तू का इस का मल्टीपलाई करेंगे एक ही जगना टू बैठा है और टू का डिवाइड करेंगे तो 5 by 2 into 2 कितना हो गया 5 by 4 तो ये बन गया a square minus 2 a b तो plus b का square add करना पड़ेगा b का square कितना 25 बटे 16 और minus का 1 minus 25 बटे 16 जितना add किया उतना subtract किया तो minus 1 by 2 dt upon ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा t minus 5 by 4 का whole square यहां तक ये बन गया और फिर देखे minus 16 और 25 ये minus में है क्योंकि तो minus 16 और 25 चैपांच 11 minus 41 upon कितना 16 ये हमारे पास आ चुका है बहुत बड़ी expression आ रही है चली अब इसको फिर से आंगे simplify हमें करना पड़ेगा चली तो कैसे इसको simplify करेंगे minus 1 upon 2 T minus 5 by 4 minus 41 upon 16 कैसे इसको simplify करेंगे रेखे आप T minus 5 by 4 को U ले लो T minus 5 by 4 को आप क्या ले लो U ले लो T के respect में differentiate करो D U by D T equal to कितना हो गया T का differentiation कितना हो गया अपने पास भाई साब 1 थोड़ा पे इनको पतला कर लो मैं T का differentiation अपने पास कितना हो गया 1 minus 0 equal to D U by D T So D U equals to कितना हो गया D T D equals to D T चलिए तो अब आई जाए ये question में तो integration I is equal to कितना चल रहा है बाहर है minus 1 by 2 उपर है कितना D U और यहाँ पर है U का square minus इसको मैं लिख सकता हूँ under root 41 upon 4 का whole square तो अब formula बन गया dx x square minus a square 1 upon 2 A log x minus A upon x plus A तो I is equals to minus 1 upon 2 into 1 upon 2 A तो 1 upon 2 A की जगे कौन बैठा है under root 41 upon 4 तो 4 उपर चला जाएगा log of U minus under root 41 upon 4 upon U minus U plus under root 41 by 4 तो बहुत 2 to the 4 cancel हो गया I is equals to हाँ कुछ बोल रहे हो 1 upon 41 log of 4U minus root 41 upon 4U plus root 41 अब इसके बाद U की value रख दीजे U की value क्या थी? T minus 5 by 4 और फिर इसके बाद T की जगे जो आपने लिया था X कितना? 10X लिया था ना? 10X by 2 वो पुट करना पड़ेगा तो ये बहुत बढ़ा question होता है बताओ clear है कि नहीं है? हलो clear क्या नहीं समझ में आया हो बोलो बेटा क्या नहीं है समझ में शुरद्धा? सर्च लाश्ट में एक लिखला है अपना कौन सा वाला डर्म? तूसरी लाइन ये यहाँ ये वाली लाइन कौन सी लाइन बोल्डर बेटा? जल्दी से बोलो एक बार इसको पूरा-पूरा कौपी में लगाओ फिर आपको clear होगा common लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है बट लगाई इसको यहाँ पर फॉर्मूला लग गया है यहाँ पर अपने पास जो integration का फॉर्मूला होता है dx upon x square minus a square का तो यह फॉर्मूला लग गया है 1 upon 2a log x minus a upon x plus a यह मैंने फॉर्मूला लगाए है तो देखो minus 1 upon 2 तो पहले ही से था वो रखा हुआ है बुलो हाँ यह पहले ही से है यह लिख दिया अब 1 upon 2a तो 1 upon 2 यह 2 है into a ए कितना बनेगा 41 upon 4 तो root 41 upon 4 और log of x minus a upon x plus a बस कर दिया यही